यह एक्सप्रेशन देखिए इवेन एक्सप्रेशन को फेक्टराइज करना है और इसमें सबसे पागए दोनों टर्म के फेक्टर को हम लोग निकाल देते हैं 5y can be written as 5 into y and 7y square can be written as 7 into y into y अब देखिए दोनों में क्या common है y common है दोनों दर्म में y common है अब देखिए y को अगर हम लोग common ले लिया तो इस दर्म में बचा क्या 5 minus इसमें y common ले लिया यहां बचा क्या 7y यह दो रिक्वार्ड फेक्टर्स हैं 5y minus 7y square के 5 minus 8y